आपके दादा दादी नाना नानी ने खूब कहानियां सुनाई होंगी, और कहानी सुनते ही जब बच्चा भागने लगता है उसको रोक के बोलते नहीं रुको, पहले बताओ शिक्षा क्या मिली इससे। और बच्चे का मन करता है कि शिक्षा पूछेगा इससे बड़े भाग लेता हूं पहले ही। जैसे ही कहानी खत्म होने लगती है बच्चा भागने लगता है, और उसी मजबूती से दादा की ग्रिप मजबूत हो जाती है उसके हाथ पर कि अब तो असली ज्ञान देना है, अब कहाँ भाग रहा है। वही सब कहानियां। एक राजा था, उसकी तीन रानियां थी। यहीं से जेंडर इनइक्वालिटी की शुरुआत होती है समाज में। बच्चा बचपन से ये सुन के बड़ा होता है, एक राजा था उसकी तीन रानियां थी। कभी नहीं सुनता कि एक रानी थी उसके तीन राजा थे, कभी नहीं सुनता। तो उसको बचपन से लगता है कि नॉर्मल बात है कि राजा की तीन रानियां हो, और फिर उसकी मां बोलती मेरा राजा बेटा है। तो समझ जाता है ए बराबर बी, बी बराबर सी, तो ए बराबर सी यानी कि तीन रानियां करनी ही होंगी, तब जाके परंपरा आगे बढ़ेगी। फिर वो तीन का आगे बढ़ते बढ़ते संजू की तरह 350 तक भी चला जाता है कई बार।